दोस्तो प्राचीन मानवों की जीवन काल में उनकी जीवन शैली आदी मानव के साधारन अधार पर निरबर थी। उनके जंगली फल, खेती, मचली पकड़ने और जीविगा के लिए वनिस्पती का इस्तमाल करना सीखना पड़ा इस प्रकार उनकी आदतें, उनकी प्रतिती के साथ जोड़ करक्ती थी उनका ग्रुप में रहने वाला जीवन शाली भी बहुत महत्पून्ट था मराचीन मानवों समधाओं में समधाय के सदस्व के बीच विसेश सम्बंद बन गए थे वे समाजिक संगन्नों में रहते थे और संगठनों के अंतरगत अपने कारे को करते थे इसके अलावा प्राचीन मानव के परिवार केंडरित था और वे उनकी प्रीडियों के साथ जीतना चाते थे खादे आहार के मामले में प्राचीन मानव अपनी रोज मररा की आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए इकटा करना सीखने लगे वे जीवन के लिए बीज, फल, पौधे और जानवर का उप्योग करते थे उनके खाने का आहार आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए उनने समय समय पर मार्क दर्शित करना पड़ता था वे आदिवासी जन जातियां द्वारा बनाये गए उपकर्णों का भी प्रयोग करने लगे जैसे कि पत्थर का उप्योग खादे आहार दारन करने के लिए और विभिन उपियोगी चीज को बनाने लिए अपने आस पास की प्रक्रति संसादनों का उप्योग करके उन्होंने एक शल्टर जैसा घर बनाना सीख लिया था वे बाड, ठंडी, गर्मी और चानवर से बचने के लिए अपने शालेरिक अभिशक्ताओं को पूरा करने के लिए एक निवास स्थानों को विक्सित करने लगे प्राचीन मानवो की जीवन शैली में विश्राम और मनुरणजन की भूमी का बहुत ही जादा महत्पून थी और मुल्यों का महत्पून स्थान था समय के साथ तकनीकी प्रग्रति के साथ-साथ मानव समाज में बड़ी परिवर्तन हुए आदुनिक जीवन शैली बदल गई है और विभिन तकनीके और विज्यानिक उपग्राव में मदद करने के लिए हमारे जीवन शैली और आदुन का अगमन हुआ है अंत में प्राचीन मानव के जीवन शैली में हमें ये दिखाती है कि कैसे विप्राक्रतिक के साथ मेल खाते हुए अपने जीवन को संगठित और समर्थ बनाने के लिए समाजिक रसन रचना धार्मिक तार संतुलन बना सकते हैं उनके आदर्स और मुल्यो दोस्तों अगर है वही तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो कर लिजिए और इस वीडियो को लाइक करना मत भूली का धन्यवाद